तो इन बेनिफिशियल बैक्टीरियाज को कैसे active करें, इनको कैसे soil में बढ़ाएं, तो मैं आपके साथ उसका प्रोसेस शेयर करता हूँ, वो सीक्रेट शेयर करता हूँ। तो सीक्रेट ये है दोस्तों कि आप जब भी कोई भी organic fertilizer प्लांट को दे तो वो लिक्विड फॉर्म में ही दे, यानी वो fertilizer बनाने का सबसे बेस्ट प्रोसेस कौन सा है। तो देखिए ये मेरा कपड़ा था, आप ऐसा कॉटन का कपड़ा लीजिए और उसमें जो आपके पास organic खाद है वो डालें। आप वर्मी compost ही ले सकते हैं, वर्मी compost ले सकते हैं, compost ले सकते हैं, या वेल रोटेड गोबर खाद नहीं है तो आप ऐसी गोबर खाद ले, पुरानी गोबर खाद नहीं है तो ऐसी गोबर खाद ले जिसमें बदबू ना आती हो और हीट ना हो, ठीक है। और फिर उसको देखिए किसी थ्रेड से, धागे की मदद से बांध दीजिए। तो दोस्तों अब हम ऐसा क्यों कर रहे हैं? तो दोस्तों ये मेथड का बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट्स है, because सबसे पहले तो हमें organic खाद से सिर्फ न्यूट्रिएंट्स निकालना है, ओनली न्यूट्रिएंट्स को निकालना है, जो कि प्लांट के लिए इजीली अवेलेबल होता है और फास्ट रिलीज fertilizer का काम करता है। और सबसे इंपॉर्टेंट, जैसा पहले बताया कि इसे बेनिफिशियल बैक्टीरियाज भी ज़्यादा active होते हैं। अब हम इसके अपोजिट क्या करते हैं दोस्तों कि पानी लेते हैं और सीधा उसमें खाद डाल देते हैं, और जिससे हमारे प्लांट्स को न्यूट्रिएंट तो मिल जाता है, लेकिन उसका नुकसान ये होता है कि जब वो खाद वाटर में जाकर गल जाती है और जब वाटरिंग के साथ वो गली हुई खाद soil सरफेस पे आती है या स्टेम पर लगती है तो वहाँ फंगस वगैरह के अटैक करवाती है और पेस्ट को भी अट्रैक्ट करती है, स्पेशली फ्लाइज वगैरह को, जो और भी बहुत नुकसान है उसके। तो इसीलिए जो एक्सपर्ट्स होते हैं, आप उनके सीक्रेट मेथड चेक करें, वो तो मोस्टली fertilizer को इसी डीप टी की तरह जो मैं बताने वाला हूँ उसी मेथड की तरह देते हैं। वो मैं एक्सपर्ट्स की बात कर रहा हूँ दोस्तों, जो छोटे छोटे पॉट में ही भर भर के फ्लावर लेते हैं, फ्रूटिंग लेते हैं, वेजेस ग्रो करते हैं, छोटे छोटे कप्स में ही प्लांट लगाते हैं। तो देखिए ये मैंने बना लिया है दोस्तों। अब मैं इसको क्या करूँगा, मैं एक टेन लीटर का वाटर लूँगा दोस्तों और उसमें जो है मैं इसे डिप करता रहूँगा, इसे पाँच घंटे तक उसी में रहने दूंगा और उसके बाद मैं चाहूँ तो उसे यूज़ कर सकता हूँ। लेकिन बेस्ट यही है कि आप उसे ट्वेंटी फोर आवर्स के लिए रहने दीजिए। जैसे देखिए मेरा एक बकेट है टेन लीटर का, इसमें देखिए कितना क्लियर वाटर है। अब मैं जो है इसमें डिप करता रहूँगा और आहिस्ता आहिस्ता जो है इसमें न्यूट्रिएंट जो है सारा वो एक्सट्रैक्ट होता रहेगा, निकलता रहेगा, ठीक है। तो अब इसे कितना देना है, तो आप एक पार्ट इसका लें लिक्विड fertilizer का, नौ पार्ट जो है नाइन पार्ट वाटर का मिक्स करें, यानी hundred M L liquid fertilizer तो वन लीटर वाटर। जैसा मेरे पास टू हंड्रेड एम एल का कप है, तो मैं टेन लीटर के कैन यूज़ करता हूँ, उसमें पाँच कप डालता हूँ और वाटर मिक्स कर लेता हूँ और प्लांट्स को देता हूँ। देखिए ये कितना प्यारा सा कलर चेंज हो रहा है और इसमें न्यूट्रिएंट एक्सट्रैक्ट होते जा रहे हैं दोस्तों, ठीक है। अब मैं इसी के साथ इसे बांध के रख दूंगा। तो अब दोस्तों इसे कब देना है, तो nitrogen के रिलेटेड एक चीज़ और जान लीजिए दोस्तों कि प्लांट जो होता है, प्लांट्स अपनी लाइफ साइकिल के शुरू में ही सारा nitrogen absorb कर लेते हैं, उन्हें सेव कर लेते हैं और आगे की लाइफ साइकिल के लिए यूज़ करते हैं। अच्छा, जैसा मैंने कहा था, देखिए मेरा कप है ये टू हंड्रेड एम एल का, ये मैं एक कप दो लीटर में डालता हूँ। अब जैसा मैंने बताया कि टेन लीटर का कैन है मेरे पास, उसमें ऐसा मैं पाँच कप भर भर के डालूंगा, ठीक है। तो हमें इसे कब देना है, तो जो प्लांट की सीडलिंग से लेकर उसके फर्स्ट फ्लावर आने तक हमें इसे देना है, ठीक है। उसके बाद हमें इसे बंद करना है और फिर उस बनाना पील वाटर देना है, जैसा लास्ट फ्रूट और फ्लावर हार्वेस्ट करने तक हमें बनाना पील वाटर ही देना है। फिर उसके बाद फिर एक मंथ फ्लशिंग करनी है, सिर्फ वाटरिंग करनी है, उसके बाद फिर से हमें ये देना है और फिर बनाना पील वाटर देना है। जैसा मेरा लास्ट वीडियो भी था organic पोटेशियम पर, जो कि सबसे पॉपुलर वीडियो है, बहुत ही अच्छा फीडबैक मिला। जैसे बहुत लोग हैं जिन्हें कभी बनाना पील का फंडा समझ ही नहीं आया या जिन्होंने पहले बनाना पील यूज़ किया लेकिन रिजल्ट नहीं मिला, उनके फीडबैक्स हैं कि हमें तो आपके वीडियो को डिसलाइक किया था, लेकिन जब आपका वो एयर टाइट वाला जो आपने मेथड दिखाया था वो यूज़ किया तो वाकई में बनाना पील से हमको बड़ा फ़ायदा हुआ। इसीलिए दोस्तों मुझे बहुत प्राउड है मेरे उस वीडियो पर। आप चेक कर ले डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं उसकी लिंक दे दूंगा, ठीक है। तो आप भी दोस्तों ये लिक्विड fertilizer का जो यूनिक मेथड मैं बता रहा हूँ उसे ट्राई करें। दो से तीन वीक में ही आपको अच्छा रिजल्ट मिलना लगेगा, बिकॉज ये फास्ट रिलीज fertilizer है और इसे वंस इन अ वीक यानी वीक में एक बार ही दिया करें अपने प्लांट्स में। तो इस वीडियो में दोस्तों हमने organic Nitrogen के बारे में सीखा, उनके सोर्सेज जाने और बेनिफिशियल बैक्टीरिया के बारे में जाना। अब बेनिफिशियल बैक्टीरिया के रिलेटेड चलो कुछ मैं बोनस टिप्स आपके साथ शेयर करता हूँ, और वो ये है कि जो Beneficial Microbes होते हैं उनको आपको और तेज़ी से active करना है तो इन लिक्विड fertilizer बनाते वक्त उसमें थोड़ा जागेरी यानी गुड़ ऐड कर दीजिए, ज़्यादा नहीं, पचास से हंड्रेड ग्राम काफ़ी है। और नेक्स्ट बोनस टिप्स ये है दोस्तों कि आप जब भी ये fertilizer दे तो साथ ही साथ अपनी जो गोबर खाद आपने स्टोर करके रखी है, वर्मी compost रखी है या compost रखी है, जैसा ये है देखिए, इनमें भी दे और उसे हमेशा मॉइस्ट रखे ताकि उनमें ज़्यादा से ज़्यादा माइक्रोब्स active रहे। याद रखें इन्हें कभी भी ड्राई होने ना दे। सिर्फ गोबर खाद ही है, जब वो फ्रेश होती है तब उसे सूखने दिया जाता है ताकि केमिकली बैलेंस हो सके, उसमें ह्यूमिक एसिड वगैरह बन सके। खैर ये एक अलग टॉपिक है, किसी नेक्स्ट वीडियो में मैं इस पर बात करूँगा। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो जो है मेरा वो organic फास्फोरस पर होगा और ऐसा ही fertilizer की सीरीज़ कंप्लीट करूँगा। तो जैसा दोस्तों आपकी कंप्लेन भी थी मुझे कि सर आप अपने प्लांट्स की केयर की वीडियो नहीं बनाते, आपने लास्ट वीडियो में भी कह दिया कि मैं how to grow this and grow that पर वीडियो नहीं बनाऊंगा। तो दोस्तों मैं बता दूं, मेरे बहुत अच्छे यूट्यूबर फ्रेंड्स हैं, आप उनकी वीडियो देख ले, उन्हें लाइक करें, वो बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस बनाते हैं इन्हीं टॉपिक पे कि इन प्लांट की केयर कैसा करे। और अगर आप भी शौक रखते हैं अपने प्लांट्स दिखाने का तो आप भी वीडियो शेयर करें, लोगों को मोटिवेट करें, इन शॉर्ट गार्डनिंग के लिए लोगों को मोटिवेट करें। और और कुछ लोगों की ये भी कंप्लेंट थी कि हमने सारी केयर की वीडियो देख ली फिर भी हमारे प्लांट की केयर अच्छी नहीं हो रही, तो आप अपना स्मार्ट तरीका बताएं। तो ठीक है दोस्तों, आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख दें कि जिस प्लांट की आपको स्पेशल केयर करनी है तो बता दें मुझको, तो वो तो जिसकी सबसे ज़्यादा डिमांड होगी वो वीडियो मैं पहले अपलोड कर दूंगा। बट सीरीज़ यही होंगी fertilizer की, इन्हीं के बीच में जो है मैं वो वीडियो अपलोड कर दूंगा दोस्तों। तो अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। और अगर आपको मेरी गार्डन की अपडेट चाहिए, जैसा मैंने दिखाया था कम्युनिटी टैब में फ़ोटोज़ डालते रहता हूँ, वो देखना है तो आप चैनल सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस कर ले दोस्तों। तो थैंक यू दोस्तों, गार्डनिंग सीखते रहे, सिखाते रहे और देखते रहे Smart Gardening.